हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके Airforce Group C final result list declare के बारे में। दोस्तों आपके यहाँ पे काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के नाम आए हैं, लगभग दोस्तों तीन चार लिस्ट आपकी जारी की गई हैं और फाइनली आप सभी के दोस्तों जो मेन Final Result होता है उसका आपका अपडेट आ चुका है। इस वीडियो में हम कंप्लीट जानेंगे किन किन कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है, स्टैंड बाय भी है, मेन वाले भी कैंडिडेट्स हैं। और दोस्तों आपको पता होगा कि जो भी कैंडिडेट्स मेन के अंदर आते हैं वो मेरे साथ जुड़ते जाते हैं और काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जो कि ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पे आपके लिए इम्पोर्टेंट अपडेट्स दोस्तों लेकर आ चुके हैं। और दोस्तों आपकी ज्वाइनिंग डेट और क्लब जो आपका यहाँ पे Cut off को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट्स को कमेंट आते रहते हैं, तो उसके बारे में भी डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आपको Airforce group C की महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहती है। और आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपना Result List, तो आपके लिए वो बेनिफिट रहता है। और अगर आप मेरे से बातचीत करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, वहां पे जाके फॉलो कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आपको मैं यहाँ पे कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है वो देख लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले जो यहाँ पे लिस्ट जारी की गई है उसमें एच के एस के यहाँ पे टोटल दो पोस्ट थी और यहाँ पे लिख रखा है कि दो कैंडिडेट्स को ही मेन के अंदर यहाँ पे दोस्तों लिया गया है। आप खुद देख पा रहे हैं, इसके अंदर थोड़ा सा देख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ पोस्ट दो यहाँ पे और दो कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पे मेन के अंदर सिलेक्शन हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आपके stand by in order of merit H K S E W S candidates, तो ये दोस्तों ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट थे, उसमें चार कैंडिडेट्स को यहाँ पे स्टैंड बाई दी गई है। तो देख सकते हैं दोस्तों अभिषेक सिंह तोमर इनका नाम आया है, स्वागत मिश्रा इनका भी नाम आया है, तो ये आप अपना नाम देख सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं दोस्तों ओबीसी के कैंडिडेट्स की, क्योंकि ओबीसी के कैंडिडेट्स की दोस्तों यहाँ पे टोटल एक पोस्ट थी और यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि इसमें स्पष्ट मेंशन किया गया है कि आपकी इतनी पोस्ट थी, हमने इतने कैंडिडेट को सिलेक्ट किया है। यहाँ पे देखेंगे आपका इंडेक्स नंबर मेंशन किया गया है और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे नाम दे रखा है सुरेंद्र, इनका नाम है, जो कि ओबीसी के कैंडिडेट्स हैं जो कि सिलेक्ट किए गए हैं। और ये है स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट। स्टैंड बाई की वही प्रोसेस रहने वाली है कि पहले आपका दोस्तों क्लियर होगी। आपको पता है मेन वाले कैंडिडेट बिल्कुल बेफिक्र होकर अपनी ज्वाइनिंग की तैयारी करें, लेकिन स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट के लिए रिस्क भी रहती है। उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट देखते हैं आपके एसटी वाले कैंडिडेट हैं। दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं उसमें भी एक कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, वन पोस्ट है, टू कैंडिडेट। और आपका ये जो लिस्ट है दोस्तों, रिजल्ट दोस्तों आपका पहले आया था।
तो दोस्तों आपको मैंने बताया भी था कि जो आपकी जो लिस्ट आई थी आपकी Result List, उसमें आपको बताया था कि जो डुंडीगल है उसका Result List आ चुका है। लेकिन अब जो इन्होंने बहुत फुर्ती के साथ दोस्तों Final merit List भी जारी कर दी है। और उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वाले कैंडिडेट का भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे एक कैंडिडेट है जो कि ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट है, मेस स्टाफ के अंदर एक वैकेंसी थी, वही प्रोसेस है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं आपके कैंडिडेट्स की, तो वो है दोस्तों आपके यूआर और जनरल वाले कैंडिडेट जो कि कुक की यहाँ पे तीन वैकेंसी थी। और एक चीज़ अगर यहाँ पे देख पा रहे हैं तो टोटल दोस्तों तीन वैकेंसी थी और यहाँ पे एक कैंडिडेट को यहाँ पे एक कैंडिडेट को लिया गया है। ये चीज़ आप देख पा रहे हैं, टोटल तीन वैकेंसी थी। हो सकता है कि कुछ वैकेंसी आपकी यहाँ पे कैंसिल हो गई हो, तो ये चीज़ें भी हो सकती है। तो यहाँ पे देखेंगे आपके टोटल तीन वैकेंसी थी, बट यहाँ पे मैन में एक ही कैंडिडेट को लिया गया है। ऐसा क्यों किया गया है भाई कि जब तीन वैकेंसी है तो यहाँ पे एक कैंडिडेट को क्यों लिया गया है? क्या ये एक कैंडिडेट ही पेपर देने के लिए गया था? तो यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने लिखा भी है नील रिप्रेजेंटेशन। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों देखते हैं आपके कैंडिडेट की, तो स्टैंड बाई भी में भी एक कैंडिडेट, एक ही कैंडिडेट को स्टैंड बाई इन्होंने नहीं दी। वाह भाई वाह। उसके बाद यहाँ पे कुक की एक वैकेंसी थी और इसमें भी नील। ये क्या हुआ भाई, ये तो अजीब सा लग रहा है। उसके बाद यहाँ पे नीचे हम देखते हैं तो ये लिस्ट देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुक के कैंडिडेट हैं और कुक के यहाँ पे तीन वैकेंसी थी, तो आपके यहाँ पे तीन कैंडिडेट को लिया गया है, देख सकते हैं। तो ये लिस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, क्योंकि तीन के वैकेंसी थी। और ये ओबीसी की अगर हम देख लीजिएगा, यहाँ पे तीन कैंडिडेट के लिए यहाँ पे स्टैंड बाई भी इन्होंने रिप्रेजेंटेशन दी है। तो ऐसा नहीं था कि इन्होंने कई जगह दो पे दिया है, कईयों को कितने पे दिया है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट आप लिस्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट लिस्ट है आपकी एमटीएस की। टोटल तीन वैकेंसी थी और टोटल तीन वैकेंसी पर दोस्तों आपको तीन यहाँ पे कैंडिडेट मैन के अंदर सेलेक्ट किए गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों स्टैंड बाई की, तो यहाँ पे टोटल छः कैंडिडेट को यहाँ पे लिया गया है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, बट कई स्थानों पे दोस्तों यहाँ पे दो दो कैंडिडेट को भी लिया गया है। तो ये आपके यहाँ पे एमटीएस के ओबीसी के लिए भी तीन वैकेंसी थी, छः कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। मैन के अंदर हम बात करते हैं एडब्ल्यूएस कैंडिडेट की, तो यहाँ पे भी दोस्तों इस प्रकार की ही प्रोसेस रखी गई है। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पे तीन लिस्ट थी जो कि यहाँ पे जारी की गई है। आपका डुंडीगल हैदराबाद जो एयरपोर्ट स्टेशन है उसका यहाँ पे लिस्ट जारी की गई है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट हम लिस्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट यहाँ पे स्टैंड बाई वाले कैंडिडेट्स की यहाँ पे देखेंगे एमटीएस के अंदर। और देखिए ये इस प्रकार की लिस्ट है दोस्तों। यहाँ पे स्टोर कीपर वाले कैंडिडेट की एक वैकेंसी थी, एक कैंडिडेट दो स्टैंड बाय यहाँ पे दोस्तों लिए गए हैं। स्टोर कीपर ऐसी वाले कैंडिडेट के लिए सेम प्रोसेस है, स्टैंड बाय इन ऑर्डर, ये सारी प्रोसेस सेम टू सेम है। तो ये दोस्तों यहाँ पे आपकी Result List थी जो कि हमने डिटेल से बताई है आपको, और सबसे पहले डिटेल से आपको पता है कि हम ही बताते हैं। और आप जो भी कैंडिडेट नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर बिल्कुल भी मत जाना। अब बात करते हैं दोस्तों, क्योंकि Final Result List है और आपके यहाँ पे रिजल्ट के आने के थोड़े ही दिन बाद दोस्तों, लगभग यहाँ पे 10-15 दिन का ही टाइम हुआ है और आपके यहाँ पे Final Result भी आ चुका है। तो अब बात करते हैं आपके ज्वाइनिंग प्रोसेस की। तो ज्वाइनिंग का जो एडमिट कार्ड है वो मोस्ट ऑफ चांस है कि दोस्तों आपका 15 या 20 दिन के भीतर भीतर आपके पास पहुंच जाए, क्योंकि ये करते हैं क्या है कि जब जैसे ही Result List जारी करते हैं तो ये आपके एडमिट कार्ड भेजना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन आपका जो Result List है वो थोड़ा लेट पहुंचता है आपके पास, और उसके बाद आपका एडमिट कार्ड भी दोस्तों थोड़ा करके लेट हो जाता है। तो इस प्रकार की प्रोसेस यहाँ पे रहती है। अब बात करते हैं आपके Cut off को लेकर, क्योंकि Cut off को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट आते रहते हैं। तो दोस्तों Cut off बहुत ज़्यादा तो नहीं जाती, लेकिन नेगेटिव मार्किंग जहाँ पे होती है तो वहाँ पे Cut off का आपका बहुत ज़्यादा इफेक्ट रह जाता है, क्योंकि जहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो उसका कोई दिक्कत वाला सीन नहीं है। तो उनसे भी अगर हम बात करते हैं कि भाई अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो Cut off कितना चला जाए, अगर 90 का नंबर का पेपर होता है तो भाई आपका पचहत्तर अस्सी के बीच में आता है तो भी आप जो यहाँ पे सिलेक्शन हो रहे हैं कैंडिडेट के, मैंने देखे हैं अच्छे से। और भाई जो बोलते हैं कि 90 में से 90, तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, तो ये चीज़ भी है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि अगर 90 नंबर का आपका पेपर होता है और उसमें अगर नेगेटिव मार्किंग भी है तो भाई 70 के अराउंड आ जाती है merit List, तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और रही बात ट्रेड रिलेटेड, तो कोई आपका ट्रेड रिलेटेड आता है तो भी Cut off का दोस्तों यहाँ पे आपका लेवल जो कम हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों इस प्रकार के। जय हिंद।